Hello everyone, good morning. Last time हम लोगों ने लिंकेज एंड रिकॉम्बिनेशन से रिलेटेड लेक्चर्स ख़त्म कर लिए हैं, जिसमें हमने two point test cross, three point test cross और इसके अलावा हम लोगों ने इंटरफेरेंस एंड कोइंसिडेंस भी देखा, उसके न्यूमेरिकल्स भी देखे। आगे के न्यूमेरिकल्स की प्रैक्टिस हम बाद में करेंगे, पहले हम ये यूनिट ख़त्म कर लेंगे, यूनिट वन। उसके बाद जब हम कुछ असाइनमेंट्स करेंगे और कुछ टेस्ट लेंगे तो उसमें न्यूमेरिकल्स की प्रैक्टिस भी करेंगे। Next topic chromosomal theory of inheritance है हमारा, यूनिट वन का ही टॉपिक है ये। बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट भी है ये, क्योंकि यही एक बेसिस है कि किस तरह से हमारे कैरेक्टर्स एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ट्रांसफ़र होते हैं, उसके लिए एक थ्योरी दी गई थी, उसी को Chromosomal Theory of inheritance कहते हैं। ये एकदम थ्योरेटिकल एस्पेक्ट है, कुछ थ्योरी के पॉइंट्स हैं, उसमें आप लोगों को समझना होगा कि उसमें क्या कहना चाहते थे जो भी साइंटिस्ट थे। उसके लिए मैं आप लोगों को कुछ पुरानी बातें बताना चाह रही हूँ। हम लोगों ने मेंडल्स के लॉ पढ़ लिए। मेंडल्स के लॉ पढ़ने के बाद हम लोगों ने ये देखा कि किस तरीके से मेंडल ने जो तीन लॉ दिए थे उसमें इनहेरिटेंस का पैटर्न एक बताया था, लेकिन कुछ आगे की कुछ थ्योरीज आई जिसकी वजह से मेंडल्स के लॉ फेल होते चले गए। जैसे मिराबिलिस जलापा फोर ओ क्लॉक प्लांट, ठीक है, जिसमें पिंक कलर के फ्लावर आ जा रहे थे। अकॉर्डिंग टू मेंडल तो केवल फर्स्ट जनरेशन में डोमिनेंट आना चाहिए था, लेकिन वैसा नहीं हुआ। उसमें तो इनकम्प्लीट डोमिनेंस में आप लोगों ने पढ़ा होगा कि फर्स्ट जनरेशन में पिंक कलर के फ्लावर आ गए, जबकि हमने पेरेंट में तो पिंक लिया ही नहीं था। तो ऐसे कई जगह पे मेंडल के लॉ फेल हो गए। तो ये माना गया कि उन्होंने जो भी थ्योरी दी थी वो एक्सेप्टेबल नहीं थी और कुछ उसका साइंटिफिक उस आ, उसके पीछे कोई साइंटिफिक रीज़न कोई एक्सप्लेन कर नहीं पाया कि ऐसा क्यों हुआ और इस वजह से वो फेल हो गई। ठीक है, तो मेंडल ने जो भी अपने लॉ दिए थे वो आप लोगों को पता होगा कि मेंडल के एक्सपेरिमेंट एटीन हंड्रेड समथिंग में हुए थे। ठीक है, एग्जैक्ट आप लोगों को ईयर एग्ज़ाम में नहीं पूछा जाएगा ना, तो याद रखने की ज़रूरत है, लेकिन एटीन हंड्रेड के अराउंड ही मेंडल ने अपने एक्सपेरिमेंट किए थे और उस टाइम तक आप लोगों को ये भी पता होगा कि कोई भी माइक्रोस्कोप या कोई इस तरह का आ, आ, कोई भी अच्छा माइक्रोस्कोप डिस्कवर तब तक नहीं हो पाया था। नाइनटीन हंड्रेड नाइनटीन हंड्रेड के आसपास या उसके बाद में ही माइक्रोस्कोप का इन्वेंशन होना शुरू हुआ और डिफरेंट टाइप के माइक्रोस्कोप आते चले गए। माइक्रोस्कोप के आने पे ही सेल की स्टडी अच्छे से हो पाई, न्यूक्लियस की स्टडी हो पाई। स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप और ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के आ जाने से सेलुलर स्ट्रक्चर के बारे में पता चला और न्यूक्लियस के बारे में और क्रोमोसोम्स के बारे में पता चला। और क्रोमोसोम्स के बारे में पता चलने के बाद जब देखा गया कि जब सेल डिवाइड हो रही है तो क्रोमोसोम किस तरीके से डिवाइड हो रहे हैं, माइटोसिस में किस तरीके से डिवाइड हो रहे हैं, कैसे दो सेल में जा रहे हैं, और मियोसिस एक प्रोसेस है उसकी भी स्टडी हुई, उसमें भी देखा गया किस तरीके से क्रोमोसोम उसमें सेपरेट हो रहे हैं। तो उस जब ये सब चीज़ें क्लियर हो गई तब जाके ये समझ में आया कि मेंडल ने उस टाइम जो लॉ दिए थे वो ऐसी फेक नहीं थे, गलत नहीं थे।
लेकिन उस टाइम तक हमें क्रोमोसोम या जीन्स के बारे में कुछ पता ही नहीं था, इस वजह से उनके जो लॉज थे उसको एक्सप्लेन नहीं किया जा सका था उस टाइम पे। तो Chromosomal Theory of inheritance में ये बताया गया कि क्रोमोसोम्स के आ जाने से किस तरीके से इनहेरिटेंस पैटर्न को समझने में आसानी हुई। ठीक है, तो वही हमें आज पढ़ना है, chromosomal theory of inheritance. After the discovery of chromosomes, discovery of chromosomes मतलब क्रोमोसोम तो पहले से प्रेजेंट थे, डिस्कवरी का मतलब यहाँ पे ये है कि after the discovery of microscope chromosomes were identified. ठीक, the events of mitosis and meiosis were studied that forms the base of या basis of chromosomal theory of inheritance. मतलब क्रोमोसोम का जब देख लिया गया कि क्रोमोसोम नामक भी कोई चीज़ होती है, उसके बाद माइटोसिस मियोसिस स्टडी की गई। माइटोसिस और मियोसिस में हम स्टडी क्या करते हैं, क्रोमोसोम कैसे सेग्रीगेट सेग्रीगेट हो रहे हैं, यही उसमें मेन चीज़ हम देखते हैं। मेनली जब हम माइटोसिस और मियोसिस का डायग्राम बनाते हैं तो उसमें सेल के अंदर हम क्रोमोसोम ही बनाते हैं, बाकी तो कोई सेल्यूलर ऑर्गेनेल बनाते हम है नहीं। तो माइटोसिस और मियोसिस में हम क्रोमोसोम्स का ही सेग्रीगेशन स्टडी करते हैं और उसी को जो सेग्रीगेशन स्टडी किया गया उसी ने एक बेस तैयार किया Chromosomal Theory of inheritance के लिए। ठीक, तो ये थोड़े से पॉइंट्स हैं। उसके बाद Chromosomal Theory of inheritance देने वाले लोग कौन से थे? दो साइंटिस्ट थे, वॉल्टर सटन और थियोडोर बोवेरी। ये दोनों अलग अलग जगहों पे काम कर रहे थे। सटन जो है वो ग्रेस हॉपर पे काम कर रहे थे, बोवेरी जो है सी अर्चिन पे काम कर रहे थे। दोनों का अपना अलग अलग काम करने का टॉपिक था। ग्रेस हॉपर पे कुछ अलग से एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, सटन और बोवेरी सी अर्चिन पे एक्सपेरिमेंट कर रहे थे। लेकिन दोनों ने जो अपने एक्सपेरिमेंट से रिजल्ट दिया वही ultimately chromosomal theory of inheritance के रूप में हम पढ़ते हैं। मतलब एक तरह से Chromosomal Theory of inheritance को हम Sutton Boveri theory of inheritance भी कह सकते हैं। अब इसमें उन्होंने बताया क्या, उन्होंने बताया कि जीन्स प्रेजेंट होते हैं क्रोमोसोम पे। उसके पहले तक ये नहीं पता था कि क्रोमोसोम पे ही जीन्स प्रेजेंट होते हैं, जीन नाम होता है क्या होता है कुछ भी नहीं पता था। मेंडल को भी जीन वीन कुछ नहीं पता था। मेंडल जीन को क्या कहते थे, फैक्टर कहते थे उस टाइम पे। ये हम आपको फर्स्ट लेक्चर में क्लास में बता चुके हैं कि जीन्स आइडेंटिफाई नहीं किए गए थे तब तक, और फैक्टर्स कहा था जीन्स की जगह मेंडल ने जीन्स को फैक्टर कहा था और एलील को तो एलील ही कहा था। तो individual genes are present on specific locations at chromosome, ये हमारा पहला पॉइंट है Chromosomal Theory of inheritance का। मेनली इसके पाँच पॉइंट होते हैं। ठीक है, तो पहला हमारा ये हो गया। दूसरा है कि क्रोमोसोम का बिहेवियर, ये कोई पॉइंट नहीं है, क्रोमोसोमल इनहेरिटेंस का ये पॉइंट नहीं है, ये ऐसी मैंने समझाने के लिए लिखा है कि क्रोमोसोम का बिहेवियर हम स्टडी करते हैं मियोसिस से, मियोसिस से क्रोमोसोम का बिहेवियर स्टडी करते हैं और उसी से एक्सप्लेन होता है मेंडल के लॉ।
और जीन inheritance का पता चलता है। ठीक, मतलब क्रोमोसोम के बिहेवियर को मियोसिस से हम समझते हैं, जिससे मेंडल के लॉ अच्छे से एक्सप्लेन हो जाते हैं और जीन inheritance की का पता चलता है कि जीन इनहेरिट कैसे होते हैं। अब होता क्या, देखिए क्रोमोसोम, अभी मैं आगे एक्सप्लेन करूँगी उसको तो आप लोग को और अच्छे से समझ में आएगा। ये जो पॉइंट है, ये वाला जो मैं इसको ऐसे भी कर दे रही हूँ, ये आपका Chromosomal Theory of inheritance के अंदर एज सच नहीं है, उससे रिलेटेड है, तो आप इसको पॉइंट ना मानिए, ऐसे समझने के लिए लिख लीजिएगा। दूसरा पॉइंट जो था Chromosomal Theory of inheritance के पाँच पॉइंट में से, वो था कि क्रोमोसोम प्रेजेंट होते हैं पेयर्स के फॉर्म में, होमोलॉगस पेयर्स के फॉर्म में सेल के अंदर ही प्रेजेंट होते हैं। क्रोमोसोम्स अकेले तो रहते नहीं है, ये आप लोग को पता ही है, आपने माइटोसिस मियोसिस में पढ़ा ही है। और उस होमोलोगस पेयर का एक पार्ट फादर से आता है और एक मदर से आता है, ये भी आप लोगों को पता है। ठीक, क्रोमोसोम जो पेयर में प्रेजेंट रहते हैं उनमें से एक पेयर फादर से आता है और एक पेयर मदर से आता है। ये दूसरा पॉइंट था Chromosomal Theory of inheritance का। अब देखिए हमने पेयर्ड के पेयर के फॉर्म में क्रोमोसोम बनाए हैं, ठीक है, ये हमने दो क्रोमोसोम बनाए हुए हैं, एक मेल से आया एक फीमेल से आया है, ये दो पेयर के फॉर्म में प्रेजेंट हैं। अब जो हमने आपको ये बॉक्स के अंदर ये बंद करके जो ये लाइन बताई थी उसको मैं एक्सप्लेन करने जा रही हूँ कि इसमें मैंने क्या बताया है। अभी आप इसको समझिए फिर इसको पढ़ेंगे। मैंने बताया कि क्रोमोसोम्स जो होते हैं पेयर के फॉर्म में होते हैं, पेयर के फॉर्म में मैंने यहाँ बताया हुआ है। और मेंडल ने क्या बताया था, मेंडल ने भी बताया था कि जो कैरेक्टर्स होते हैं, कैरेक्टर्स के लिए जो फैक्टर रिस्पॉन्सिबल होते हैं वो भी पेयर के फॉर्म में ही रहते हैं। तो ये भी पेयर के फॉर्म में, ये भी पेयर के फॉर्म में, मतलब कुछ ना कुछ हद तक इनकी जो थ्योरी थी वो सही थी। उसके बाद हमें ये पता चला मियोसिस के टाइम पे ये सेपरेट हो जाते हैं, ये अलग चला जाएगा, ये अलग चला जाएगा। उसी तरह से हमने देखा था जब गैमीट फॉर्मेशन हो रही हो रही थी तो टी और टी अलग हो जा रहे थे। हमने आपको गैमीट फॉर्म करके दिखाया भी था, इस जीन के दो एलील्स अलग अलग हो जा रहे थे सेकेंड लॉ में, ठीक है। इसमें भी वैसा ही हो रहा है, बाद की थ्योरी में भी ये पता चला कि जो ये क्रोमोसोम के पेयर है मियोसिस के टाइम पे सेपरेट होते हैं। मतलब एक हद तक मेंडल्स के लॉ गलत नहीं थे, उसको उस टाइम पे एक्सप्लेन नहीं कर पाया कोई, लेकिन वो सही थे, ठीक है। फिर उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है क्रोमोसोमल थ्योरी का, chromosomes from a pair separates during meiosis. ठीक, क्रोमोसोम जो होते हैं एक पेयर के वो सेपरेट करते हैं कब, मियोसिस के टाइम पे सेपरेट करते हैं या गैमीट फॉर्मेशन के टाइम पर सेपरेट करते हैं। मियोसिस से ही गैमीट की फॉर्मेशन होती है, तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है one chromosome of a pair separates during meiosis and enters in gamete. और जो क्रोमोसोम सेपरेट होते हैं पेयर्स के फॉर्म में जो होते हैं वो जब सेपरेट होते हैं मियोसिस में तो कहाँ एंटर करते हैं, गैमीट में, मतलब गैमीट की फॉर्मेशन हो जाती है, ठीक है। तो आपका एक पॉइंट ये हो गया जिसमें आपके गैमीट्स में क्रोमोसोम सेपरेट हो रहे हैं। दूसरा पॉइंट आपका ये हो गया chromosome forms a pair, sorry Chromosome from a pair separates during meiosis, ये दूसरा पॉइंट हो गया। तीसरा पॉइंट आपका ये हो गया कि क्रोमोसोम पेयर्स के फॉर्म में पाए जाते हैं। चौथा ये हो गया कि एक फादर से आता है, एक मदर से आता है। और पांचवा हो गया individual genes are present on specific location at chromosome. हम यहाँ नंबर भी डाल दे रहे हैं जिससे आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम या कन्फ्यूज़न ना हो कि तीन चार पाँच पॉइंट हैं कहाँ। यहाँ लिखा नहीं रहेगा तो आप लोगों को कन्फ्यूज़न हो जाएगा। चार पाँच ही पॉइंट हैं Chromosomal Theory of inheritance के, जो आपको पांचों एज सच ही याद करने होंगे। अब देखिए इस तरह से याद करना थोड़ा मुश्किल है, तो मैंने इसको डायग्राम के फॉर्म में यहाँ बनाया हुआ है, डायग्रामेटिकली प्रेजेंटेशन किया हुआ है। ये जो पूरा बनाया है मैंने डायग्राम, इसमें मैंने पांच चीज़ें लिखी हुई हैं और यही पांच चीज़ें हैं Chromosomal Theory of inheritance में। पांच चीज़ें हमने लिखी क्या है, एक तो ये गैमीट की फॉर्मेशन लिखी है, दूसरी चीज़ लिखी है सेपरेट्स इन मियोसिस, तीसरा लिखा है पेयर्स, उसके बाद लिखा है चौथा जीन्स, और पांचवा लिखा है फादर मदर। तो अब देखिए पहला पॉइंट क्या है कि क्रोमोसोम पे जीन्स पाए जाते हैं। जो लाइन लाइन हमने बनाई हुई है क्रोमोसोम पे, इसको मान लीजिए कि वो जीन्स है। तो जीन्स कहाँ पाए जाते हैं? क्रोमोसोम पे। क्रोमोसोम पेयर्स के फॉर्म में अरेंज रहते हैं। ये पहला पॉइंट हो गया, ये दूसरा पॉइंट हो गया। तीसरा पॉइंट फादर, एक पेयर का जो एक पार्ट है फादर से आएगा, एक मदर से आएगा, ये तीसरा पॉइंट हो गया। चौथा हो जाएगा कि पेयर सेपरेट करेंगे मियोसिस के टाइम पे। और पांचवा क्या हो जाएगा कि क्रोमोसोम का जब पेयर सेपरेट होता है तो वो गैमीट में चला जाता है या गैमीट की फॉर्मेशन हो जाती है। यही पांच पॉइंट हैं, इसको आप लिख के डायग्राम बना के एक्सप्लेन कर सकते हैं। ठीक है, आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। और Chromosomal Theory of inheritance किसने दिया था, सटन एंड बोवेरी का नाम आपको याद होना चाहिए। वो किस किस पे एक्सपेरिमेंट कर रहे थे अलग अलग जगहों पे, ये भी आपको पता होना चाहिए, ये क्योंकि ये पूछा जाता है गेट के एग्जाम में। पूछा ये जा सकता है बोवेरी के एक्सपेरिमेंट किस इन फॉलोइंग में से किस चीज़ पे था, तो उसमें कई सारे नाम लिखे होंगे, आपको पता होना चाहिए। सी अर्चिन पे था बोवेरी का, और सटन का ग्रास हॉपर पे था। तो ये Chromosomal Theory of inheritance में इससे ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना आप लोगों को। पांच पॉइंट हैं, पांचों मैंने अच्छे से एक्सप्लेन कर दिए हैं और ये मेंडल्स की लॉ को फर्दर एक्सप्लेन करने में भी काम आए। Chromosomal Theory of inheritance से मेंडल की लॉ अच्छे से एक्सप्लेन हो गए, ये पता चल गया कि उन्होंने जो कहा था वो गलत नहीं कहा था, लेकिन उनका जो इनहेरिटेंस का पैटर्न था वो अलग अलग इसलिए आ रहा था क्योंकि जो मेंडल ने जीन सेलेक्ट की और कैरेक्टर सेलेक्ट किए थे वो अलग अलग जीन पे थे, वो कोई भी लिंकेज विंकेज वहाँ पे नहीं था। इस वजह से उनके सारे एक्सपेरिमेंट में क्या हो रहा था कि डोमिनेंट फॉर्म पहले आ रहा था, उसके बाद पेयर्स, उसके बाद जो कैरेक्टर थे सेकेंड जनरेशन में सेपरेट हो जा रहे थे। तो ये आपका Chromosomal Theory of inheritance, इसको लिख लीजिए, इसको नोट्स में भेज दूंगी और इसके बाद हम आगे सेक्स लिंक्ड इनहेरिटेंस और उसका, आ, उसके एग्जाम्पल्स को डिटेल में पढ़ेंगे। ठीक है, तो आज के इतने रखते हैं। Thank you.